हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं Hindi Rush और मैं हूं धर्म दुबे। उत्तर भारत का सबसे popular reality show Bigg Boss तेरह के ऑन एयर की डेट जब से सामने आई है तभी से इस शो के फैंस इस शो का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। वैसे तो शो को शुरू होने में अब केवल तीन ही दिन बचे हैं, लेकिन दर्शकों की तरह हम भी अपनी एक्साइटमेंट का लेवल आपको बता नहीं सकते। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि शो में इस बार केवल सेलेब्स ही नजर आएंगे। वहीं मुंबई में लॉन्चिंग इवेंट के दौरान Salman Khan ने इस बात का खुलासा भी किया है कि बॉलीवुड एक्ट्रेस अमीषा पटेल भी इस शो का हिस्सा बनेंगी। लेकिन आज जो न्यूज हम आपके लिए लेकर आए हैं वो थोड़ा सा हटकर है। कभी आपने इस बात पर गौर किया है कि बिग बॉस के घर में आने के लिए सेलेब्स कितना चार्ज करते हैं, इनकी फीस कितनी होती है? बिग बॉस के घर में रहने के लिए इन प्रतियोगियों को कोई छोटी मोटी रकम नहीं दी जाती है, बल्कि ये प्रतियोगी शो के मेकर्स से शो में आने के लिए करोड़ों रुपए चार्ज करते हैं। आज हम आपको बताएंगे बिग बॉस के घर के अब तक के सबसे महंगे प्रतियोगी कौन से हैं और उनकी लिस्ट क्या है। हॉलीवुड एक्ट्रेस और प्लेबॉय मैगजीन की model Pamela Anderson Bigg Boss की अब तक की सबसे महंगी प्रतियोगी मानी जाती हैं। पामेला सीजन फोर में महज तीन दिन के लिए शो की गेस्ट बनकर आई थी। उन्होंने एक एपिसोड के ढाई करोड़ रुपए चार्ज किए थे। टीवी सीरियल ये रिश्ता क्या कहलाता है से घर घर में सबसे समझदार बेटे के रूप में पहचान बनाने वाले करण मेहरा ने बिग बॉस दस के लिए एक करोड़ रुपए लिए थे। बॉलीवुड अभिनेत्री Rimi Sen Bigg Boss season नौ में घर के अंदर गई थी। उन्होंने बिग बॉस के घर में आने के लिए दो करोड़ रुपए चार्ज किए थे। हालांकि वे ज्यादा दिनों तक शो में टिक नहीं सकी। बिग बॉस से बाहर आने के बाद जनवरी दो हज़ार सत्रह में उन्होंने बीजेपी पार्टी ज्वाइन कर ली। बॉलीवुड एक्ट्रेस काजोल की छोटी बहन और अभिनेत्री Tanisha Mukherjee Bigg Boss season seven में आई थी। वे एक हफ्ते के साढ़े सात लाख रुपए लेती थी। तनिषा बिग बॉस के घर में फाइनल तक टिकी थी। T V actress Hina Khan Bigg Boss season ग्यारह की सबसे महंगी प्रतियोगी थीं। शो के लिए उन्होंने आठ लाख रुपए तक की फीस चार्ज की थी। Vijay Bani Bigg Boss season दस की महंगी प्रतियोगी थी। उन्होंने पूरे सीजन के डेढ़ करोड़ रुपए चार्ज किए थे। वो हर एपिसोड का नौ लाख रुपए चार्ज करती थी। ससुराल सिमर का की अभिनेत्री दीपिका कक्कर ने बिग बॉस सीजन बारह में घर के अंदर एंट्री की थी। वे प्रति सप्ताह का पंद्रह लाख रुपए लेती थीं। जसलीन मथारू के साथ शो में एंट्री करने वाले भजन सम्राट अनूप जलोटा एक सप्ताह के चालीस लाख रुपए चार्ज करते थे। बिग बॉस सीजन फोर में आए the great खली एक हफ्ते के पचास लाख रुपए चार्ज करते थे। खली बिग बॉस के घर में तेरह सप्ताह तक रहे। इतना ही नहीं, खली फर्स्ट रनर अप भी रहे। तो दोस्तों, ये न्यूज अगर आपको पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। कुछ कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। देखते रहें Hindi Rush.